ओके आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करेंगे एडिशन और फ्रेक्शन्स मतलब फ्रेक्शन्स बटे वाली नंबर्स को कैसे एड या फिर प्लस हम लोग करेंगे तो दो एक्जांपल मैं आप लोगों को बताऊंगा वो एक्जांपल से आपको समझ में आ जायेगा फिर आप लोग मिनिममम टवेंटी सेगन्ड में आप लोग उसको हम ब्रस कर सकते हैं तो यहां पर पहली एक्जांपल मैंने लिए है ओफघ फॉर अपॉन सेवन उसको प्लस करना एं टू अपॉन फ्री के साथ तो प्लस करने से पहले मैं उसका थौड़ा तो उपर वाले नंबर को हम लोग numerator कहते हैं और नीचे वाले नंबर को denominator उसी तरह दूसरा fractions देखिए उसमार उपर 2 लिखा है तो यह numerator है और नीचे वाले नंबर को denominator तो इसको plus करने के लिए आपको cross multiply करना है cross multiply means यह आप लोग SS को multiply करेंगे 4 को 3 के साथ multiply करेंगे यहाँ पर मैंने round किया है cross multiply उसके बाद दूसरा fraction है उसमें 2 है 2 को 7 के साथ multiply करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देखिए 4 को 7 4 को 3 के साथ हम लोगों ने multiply किया है रड माग देखिए आप लोग 4 को 3 से हम लोगों ने multiply किया है फिर बीच में plus की sign है तो plus की sign हम लोगों यहाँ पर लिखा है फिर उसके बाद 2 को 7 के साथ multiply गया है तो 2 multiply 7 फिर यहाँ पर divided by ऐसा two times था अब यह whole divided by denominator में यहाँ पर numbers थे 7 and 3 7 और 3 को mutually multiply करना है तो इस तरीके से आपका steps आएगा फिर next step में आप लोग देखिए 4 और 3 को multiply किये तो 12 आपको मिला बीच में plus का symbol है तो हम लोगों ने plus का symbol लिखा तो 2 multiply 7 2 को 7 के साथ multiply किया तो 14 आया है और 7 को 3 के साथ multiply किया तो 21 फिर next step में हम लोग 12 और 14 को add करेंगे तो आपका final step means 26 upon 23 तो इस तरीके से आपका answer आएगा तो easily आप लोग इसे solve कर सकते है next example लोग और देखते है second example second example मैंने यहां पर लिए 1 upon 4 plus 9 upon 2 तो यहां पर भी आप लोग वैसी solve कर सकते हैं cross multiply आप लोग करेंगे यहां पर मैंने क्रॉस किया cross means first fractions का numerator और second fraction का denominator इन दोनों को multiply करना है तो next second fraction का numerator और first fraction का denominator इन दोनों को multiply आपको करना है तो next step आपका ऐसा आएगा 1 multiply 2 1 multiply 2 फिर प्लस 9 multiply 4 the whole divided by whole divided by denominator में आपका पहले denominator था 4 और दूसरे fraction का denominator था 2 दोनों को mutually multiply यहां पर किया मैंने उसके बाद multiply के बाद जो भी numbers आएगे उसको हम लोग नीचे step में लिखेंगे 2 को हम लोगोंने 1 के साथ multiply किया 2 को 1 के साथ हम लोगोंने multiply किया 2 अंजा 2 फिर प्लस के नीचे हम लिखेंगे फिर 9 multiply 4 तो 9 4 जा 36 तो इसके बाद denominator लिखेंगे denominator में 4 into 2 है 4 multiply 2 means 4 to the 8 तो यहां आप लोगोंने 8 लिखा है फिर next step में हम लोग numerator में आप लोग देखिए 2 प्लस 36 है तो को 36 के साथ add करेंगे तो यहां पर आपको 38 आएगा तो इस तरीके से आपका अंचर आएगा तो easily आप लोग इसको ऐसे एड़ कर सकते हैं फिर यहां पर मैंने आपको four examples दिये यह four example का आप अच्छे से practice कर सकते हैं यहां पर first example मैंने यहां पर लिया है आप लोग देख स कर सकते हैं एक यहां दो example के बाद आप लोग इजीली minimum 20 सेकंड में आप लोग इसको solve कर सकते हैं